बिस्मिल्य रवाने रहीं चंद दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई जिसमें मैंने आपको बताया कि आप अपने हेर्स को किस तरह से ग्रे होने और एल्टिमेटली वाइट होने से कैसे बचा सकते हैं तो उसके कमेंट्स में बहुत सारे लोगों ने पूछा कि अगर बाल ही नहीं रहेंगे तो वाइट होना यगरे होना कैसा है तो इसलिए मैंने चाहा कि एक इसके हवाले से भी वीडियो बना दूँ कि किस तरह से हम हेर लॉस को प्रिवेंट कर सकते हैं सबसे पहले तो मैं बताता है जो कि हेर लॉस जो है वो भी एक natural process है और इसके साहद यह होता है कि re-grow होना शुरू हो जाते है यानि जितने बाल हमारे जड़ते हैं उतने ज्यादा ग्रो होना शुरू होना जाते है लेकर वकत के सासाथ यह कपैस्टिय उस तरह से नहीं रहती वक्त के साथ साथ होता यह है कि हमारे बाल जो है ज़ड़ना शुरू हो जाते हैं, तेज से जड़ते हैं, उनका नंबर ज्यादा शुरू हो जाता है लेकन उतने re-grow नहीं होते हैं जिसकी वयाँ से आपने देखा होगा कि hair loss होना शुरू हो जाता है कुछ हमारे scalp पे कुछ ऐसे areas हैं जहां पे यह ज़्यादा तेजी से होता है as compared to other areas तो यह भी वक्त के साथ साथ एक process है जो कि होता है अब हम इसको कैसे prevent कर सकते हैं, उससे पहले मैं बताता चलो कि जिस तरह से मैंने last time बताया कि जो हमारे stem cells होते हैं, वो mature होके hair growth करवाते हैं तो इसी तरह से वक्त के साथ साथ उन stem cells में कमी हो जाती है اور stem cells जो उन 것으로 chasmation one होते हैं, जो हमारे hair growth करवाते हैं उन में भी कमी हो जाता जिसके व्यादा से हमारे further hair जो है वो grow नहीं होते और उनका renewal का जो process है वो भी काम होना शुरू हो जाता है तो ये एक natural process है जो के वकत के साथ साथ चलता है लेकन कुछ लोगों में जो है वो बहुत तेजी से hair loss होता है उसकी बहुत सारी दीकर वजोहात हो सकती है for example कुछ लोगों में autoimmune disease होती है जिसकी वज़ा से hair loss जो होती ही से होता है कुछ लोगों में thyroid का problem होता है तो hormone जो है imbalance हो जाते है hormone का release जो है वो affect होता है जिसकी वाएसे hair loss जादा होना शुरू हो जाता है और इस तरह से बहुत सारे और factors हैं जो के hair loss को जो मुतासर करते हैं हमारे hair renewal को मुतासर करते हैं तो इन सारे factors को हमें consider करना होगा तो जब भी अगर आप में sudden कोई hair loss होना शुरू हो गया है तो ऐसी disease condition है तो फिर आपको dermatologist के पास जाना चाहिए जो कि आपको identify करेगा क्या आप में autoimmune disease आती है medicines भी approved की है male के लिए भी female के लिए भी जो अगर आप use करें तो उससे hair loss को किसी हद तक काम किया जा सकता है लेकिन जो medicines हैं इनके अपने side effects हैं इसलिए बहुत सारे doctors हैं वो recommend नहीं करते हैं तो आप finally यह है कि हम किस तरह से बचे तो इसके लिए कोई अभी तक ऐसा scientifically like कोई ऐसी therapy नहीं है कि हम इससे बाइ सकते हैं बहुत सारी चीज़ें आपको होच से consider करनी चाहिए कि हार्स treatment नहीं करनी चाहिए जैसे shampoo का बहुत ज़्यदा इस्तमाल करने से hair loss होना चुरू हो जाता है तो उसको भी आप अगर ऐसा रुज़ाना अपने बाह दोते हैं तो उसके लिए आप soft किसम के shampoo यूज़ कर सकते हैं इस तरह से बहुत सारी चीज़ें है जो के factors हैं आपके hair loss के लिए तो आप किसी अच्छे dermatology से consult कर सकते हैं इस तरह से hair loss अगर ज्यादा हो रहा है तो यह factors हो सकते हैं और उसको प्रिवेंट कर सकते हैं अगर बहुत ज़्यदा hair loss हो गया है तो there are different options जो कि आप यूज़ कर सकते हैं for example जो है आप transplant कर वा सकते हैं अगर आपके किसी खास area में hair loss हो चुका है तो आप इस तरह के मुक्तलिफ options यूज़ कर सकते हैं और एक last बात मैं आपको बताता है सेनुम के कुछ लोगों में एक strong genetic effect होता है तो genetic effect वया से उसमें loss नहीं होता है तो मेरे ख्याल में यह आपके लिए काफी helpful हो का अगर आपके क्यों question हो तो आप पूछ सकते हैं Thank you very much